सो गाइस आज की वीडियो में हम जानेंगे हम अपने इंसाग्राम अकाउंट को पर्मनेंटी डिलीट कैसे करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा इंसाग्राम अकाउंट है आप भी अपने Instagram account को permanently delete कर सकते हैं वो भी बड़ा easily तो चलिए जान लेते हैं कैसे Instagram account को delete करेंगे वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे सबसे पहले तो Instagram को आपको open करना है देन उसके बाद आपको नीचे की तरफ profile देखने को मिल रही है इस पर आना है और उपर आपको three lines देखने को मिल रही है इस पर click कर लेना है यहाँ पर click करने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है Settings and Privacy Settings and Privacy पर आपको click करना है जैसे आप Settings and Privacy पर click कर लेंगे देन उसके बाद यहां पर आपको देखने को मिल रहा है Account Center Account Center पर आपको क्लिक करना है Account Center पर क्लिक करने के बाद आपको स्क्रोल करने नीचे और यहां पर आपको देखने को मिलेगा Account Setting के अंदर Personal Detail Personal Detail पर आपको क्लिक करना है अब यहाँ पर आपको सबसे नीचे देखने को मिल रहा है Account, Ownership and Control इस पर आपको क्लिक करना है जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर Option मिल जाता है Act Deactivate और Delete का तो आपको Deactivation पर क्लिक कर देज़ा है जो सबसे नीचे आपको देखने को मिल रहा है जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर आपको अपना Account जो है Select कर लेना है तो मैंने अपना Account सलेक कर लिया है उसके बाद यहाँ से आपको दो Option दिखाएगा या तो आप Temporary अपना Account को Deactivate कर लिजिए या फिर आप Permanent Delete कर लिजिए तो Delete Account लिखा हुआ है जहाँ पर इसको Select कर लेंगे उसके बाद Continue पर क्लिक कर देंगे Continue पर क्लिक जैसे हम करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछेगा Delete Your Instagram Account की आपका Reason क्या है आपको कोई Reason देना होगा यहाँ पर Something Else कर सकते हैं आप या फिर कुछ भी Select कर लिजिए देन उसके बाद Continue पर क्लिक कर दीजिए Continue पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ से आपको Password डालना होगा देख सकते हैं जैसे यहाँ पर मैं Password डालूँँगा फिर मैं Continue करूँगा एक बात का आपको ध्यान रखना है जब भी आप अपने Account को Delete कर दे तो आपको 30 दिन तक अपने Account को Open नहीं करना है Login नहीं करना है क्योंकि Permanently Delete जो हो 30 दिन बाद हो जाएगा Automatic तब तक आपको 30 दिन के लिए अपने Account को छेड़ना नहीं है Login नहीं करना सिर्फ उसको यहाँ पर अपने Instagram account को बंद रखना है तो गाइस बस ऐसे आप जो है Permanently Delete कर सकेंगे अगर आपने 30 दिन के अंदर-अंदर फिर से उसको Login कर लिया तो फिर से Activate हो जाएगा Delete नहीं होगा अपने कर सकेंगे